Welcome to my YouTube channel. मैं अपने चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। Please subscribe my channel and press bell icon for new update. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। ये पाइप वेल्डिंग का पार्ट टू है, welder theory question and answer exam A L P C B two railway B H L sail O N G C आदि में पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, पचास एम एम व्यास के पाइप को काटने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? Option A gas cutting, option B arc cutting, option C pipe cutter, option D कोई नहीं। इसमें से सही आंसर है ऑप्शन सी पाइप कटर, यानी छोटे व्यास के पाइप को काटने के लिए पाइप कटर का इस्तेमाल करते हैं। Next question, pipe butt joint में कितने टैक वेल्ड लगाते हैं? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी चार टैक वेल्ड लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाइप की वाल थिकनेस फोर एम एम है तो किनारे किस तरह के बनेंगे? Option A square, option B single V, option C single bevel, option D कोई नहीं। राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए स्क्वायर। अगर वाल थिकनेस फाइव एम एम से कम होती है तो किनारे स्क्वायर बनते हैं। Next question, eight M M wall thickness वाली पाइप के किनारे कैसे बनाओगे? Option A square, option B single V, option C double V, option D कोई नहीं। इसमें से राइट आंसर है option B single V. Five M M से जब ऊपर वाल थिकनेस होती है तो सिंगल we बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाइप के किनारों पर सिंगल we बनाते समय रूट फेस कितना दिया जाता है? Option A point five M M, option B one point five से two M M, option C two M M और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है ऑप्शन बी वन पॉइंट five से टू एम एम तक रूट फेस दिया जाता है।
Next question, question number six, pipe के बट जॉइंट की टैकिंग करते समय बीच में एक रिंग डालते हैं क्यों? ऑप्शन ए समान रूट गैप के लिए, ऑप्शन बी ऐसे ही, ऑप्शन सी गैप भरने के लिए, ऑप्शन डी कोई नहीं। राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए समान रूट गैप रखने के लिए एक रिंग डाल देते हैं टैकिंग करते समय। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी वेल्डिंग पोजीशन में वेल्डर को फिक्स पाइप के चारों तरफ घूमकर वेल्डिंग करनी होती है? Option A one G, option two two G में, ऑप्शन सी फाइव जी में, ऑप्शन डी सिक्स जी में। इसका राइट आंसर है option C five G. Five G में पाइप फिक्स रहता है और वेल्डर को नीचे overhead, vertical, down hand सारी पोजीशनों में वेल्डिंग करनी पड़ती है घूम घूम कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाइप के we group का कोण कितना होता है? Option A fifty degree, option B seventy five degree, option C hundred degree and option D कोई नहीं। इसमें राइट आंसर है option B seventy five degree. Pipe का जो ग्रूव एंगल बनता है वो सेवेंटी फाइव डिग्री में बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाइप कटिंग के बाद उसकी बर किससे साफ करते हैं? ऑप्शन ए रेती से, ऑप्शन बी हेक्सा से, ऑप्शन सी ब्रश से और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए रेती से, यानी फाइल का काम बर साफ फाइल से करते हैं किसी भी जॉब की। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाइप को एक तरफ से कितना बेवल किया जाता है? Option A thirty seven point five degree, option B forty five degree, option C thirty degree and option D इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है इसका option A thirty seven point five degree. एक पाइप को एक किनारे को फिर दूसरे किनारे को उतना ही, जब जाके दोनों सेवेंटी फाइव ग्रुप बनता है। पाइप वेल्डिंग में टी डी सी का मतलब होता है, तो आपको टी डी सी की फुल फॉर्म बतानी है। ये पाइप वेल्डिंग में होता है, इसका आता है टॉप डेड सेंटर। इसका एक मैं वीडियो पूरी पाइप वेल्डिंग के बारे में थ्योरेटिकल वीडियो बना के दूंगा, तब उसके क्लियर हो जाएगा आपका ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाइप का बट जॉइंट बनाते समय दोनों पाइपों को रखा जाता है कहाँ पर? ऑप्शन ए एंगल आयरन पर, ऑप्शन बी प्लेट के ऊपर, ऑप्शन सी कहीं भी रखें, ऑप्शन डी कोई नहीं। राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए एंगल आयरन। जब दो पाइपों का बट जॉइंट बनाते हैं तो एंगल आयरन पर आमने सामने रख करके उसकी टैकिंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, किस साइज के पाइप को अपहिल वेल्डिंग कर सकते हैं? Option A five M M को, option B sorry option A four M M को, option B five M M या उससे अधिक को, ऑप्शन सी दोनों को, ऑप्शन डी कोई नहीं। राइट आंसर है ऑप्शन बी फाइव एम एम या अधिक को। ये गलत लिख गया थोड़ा ऑप्शन में, देख लेना, बी आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, pipe welding में टी डी सी कितने डिग्री का होता है? Option A ten degree, option B fifteen degree, option C fifteen degree, option D twenty degree. Right answer है इसका ऑप्शन ए टेन डिग्री। जो टी डी सी होता है टेन डिग्री का होता है फाइव उसमें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें और अपने दोस्तों को शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो किस तरह की लगी और आप क्या पूछना चाहते हैं। अगर आप किसी अपने पर्सनल टॉपिक पर किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं अपने हिसाब से तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। Thanks for watching.